तो गाइस क्या आपको पता है प्रो प्रेयर के लिए सबसे motion important चीज क्या होती यह गेम में तो भूत लोग यहाँ पे comment करेंगे भाई उसका headshot rate important होता है moment speed होता है साती साथ हो कितने अच्छे से gameplay कर पा रहा है जो भी tricks यूज कर रहा है क्या कर रहा है लेकिन यह सब चीजों से भी बता दू तो एक चीज और पहले आते है अगर वो प्रो प्रेयर का सही हुआ तब भी वो प्रो होता है अगर वो गलत हुआ तो नूब होता है अब हो है कैस आप लोगों का setting अगर आपके game का setting ही पूरा गलत है तो आप लोग कितना भी अच्छा खेल लो आप गेम में हो जाएगा इस वीडियो के अंद तक आपको पूरे के पूरे details मिल जाएंगे कि किसका क्या काम होता है आपको क्या रखना चाहिए तो बस वीडियो के अंद तक देखना है और अपने सुन्दर हातों से अपने अच्छे मन से इस वीडियो को like and channel को subscribe कर लेना है जो फ्यूच इसना भी अच्छा खेलो आप गेम में अच्छा नहीं कर पाऊगे तो सबसे पहले हाँ पर सबसे टॉप पर आपका एक सेटिंग आता है एम प्रिसेशन इसमें डॉट रखना है प्रिसेशन और स्कोप रखना है फूल कंटोल अभी तक भूती लोगों को तो यह भी नहीं आज के बाद आपको यह ट्रेंशन खतम हो जाएगा क्योंकि मैं तीनों के डिफरेंस बताने वाला हूँ और साती साथ आपको क्या रखना वो भी आपको इसी वीडियो में पता चलने वाला है तो इससे अच्छे से समझाने के लिए मैं ट्रेनिंग राउंड में आ चुका ह और सबसे पहले हाँ पर हम लोग सेटिंग में कर देते डिफॉल्ट अब डिफॉल्ट करने के बाद क्या अंतर हो ता मैं आपको दिखाता हूँ गास अभी देख सकते हो मेरा एम जो आप लोग देख रहा है जैसे यह देख सकते हो चारेक्टर से कितना दूर है आप लोग देख सकते हो लेकिन जैसे में फायर करूँगा तो आटोमेटिव हो चेरक्टर की बीच में ऐम हो जागा देख सकते हो मैं कितना दूर रखा है सिकी आप लोग देख सकते हो तो Automatisch वो चाहे मैं नीचे रहा ऑषत触्च सबसे बेश सेटिंग होगी आप लोगों के लिए तो जैसे समने अलगा बंदा वी उससपर चला जाएगा । क्वाफ औरना को कि रिता है। यहां पे दिखा देता हूं । नहीं उत्तुरिवब करो इतना दूर है जब कि इससे डिफॉल्ट सेटिंग करते हैं कि आपका एम अगर थोड़ा सा भी दूर है और आप लोगा स्कोप में अगर आपका एम दूर है तो ऑटोमेटिक वहाँ पर चला जाता है तो यह सबसे बेस्ट सेटिंग हो जाता है जिनको बीगनर से और साथी अगर जैसे मैं यहां पर आपका एम पर चला गया बट यही प्रिस्काज स्कॉप में अगर आप लोगा आप लोगता से दिखा यहां पर चला गया बट्याओं scope में अगर आप लोग यहाँ पर scope on करके रखोगे देख सकते हो तो मेरा aim उसी जगह पर रहगा जहाँ पर मैंने scope को aim लगा के रखाए तो यह थोड़ा difference आ जाता है दोनों के बीच में तो आप लोगों को अगर gameplay आप लोगा भोती अच्छा है या भोती गंदा है तब भी आप लोगो default पर ही रखना है क्योंकि default सबसे base setting होता है इससे आप लोग easy से यहाँ पर कहाँ भी आपका aim हो automatic aim लग जाएगा जो की बहुती फायदा करता है game में अब सबसे last में आते हमारा full control अब इसके बारे में क्या है फूल कंट्रोल मतलब पूड़ा का पूड़ा आप पे depend करता है अगर आपका aim थोड़ा से भी दूर होगा like देख सकते हो इतना दूर है में से हलका से दूर है तब भी मेरा aim नहीं लगेगा यही default रहता तो automatic लग जाता आप लोग देख सकते हो यह इसमें एक और है इसको भी आप ओन करके रखोगे तो आप लोगों जहां पर होगा उधरिलाइक देख सकते हो इतना नज़्दिक रखने के बाद भी मेरा aim अगर मेरा सही नहीं है या मेरा aim अच्छे से नहीं है तो fire करने के बाद इसको नहीं लगेगा बट इसी दिखर पर अगर मेरा default होता तो मेरा aim चाहे इतना दूर होता easy से लग जाता तो इसके लिए आपको सबसे base setting करके रखना है इसमें default तो आप लोगे सबसे base यहां पर aim precession में default ही होने आला है चाहे अपने भी गेम स्टार्ट किया हो या आप इतने सालसी गेम खेल रहो हो क्योंकि यह बहुत ही OP होता है इसमें automatic आपका aim लग जाता है अगर आपका aim दूर भी होता है चाहे scope on में या आप लोगा scope off में तो ज्यादा player यही use करते तो आप भी जो से use क्या करों साथे साथ comment में जो बताना आप कुनसी setting को use करते डिफॉल्ड को या full control को साथी साथ guys मैंने इससे full detail भी बनाया full control settings पे कि क्या कुछ रखना चाहे अगर आपनो वीडियो नहीं देखी होगी तो description comment में जो से check out कर लेना link मिल जाएगा उससे आपको और फायदा हो जाएगा setting से बारे में और अच्छा कासा detail आपको मिल जाएगा तो आप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को like करना चैनल को subscribe करना अपनों दोस्तों को भी share कर दो चोने भी ये details अच्छे से समझ मैं कि क्या र watching